हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। देखिए इस वीडियो में हम करने वाले हैं कुछ एक कंपटीशन के मैंने क्वेश्चन लिए हैं। देखिए convolution पे किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं वो देखना। The impulse response H N of a L T I system, L T I यानी linear time invariant, is given as H of N दे रखा, इम्पल्स रेस्पॉन्स दे रखा हमें। जब एन की वैल्यू माइनस वन और वन है तो वैल्यू क्या है एच एन की, माइनस टू रूट टू, ठीक है। अगर एन की वैल्यू माइनस टू और टू है तो उसकी वैल्यू कितनी है, फोर रूट टू। उसके अलावा सभी पॉइंट्स पर उसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। If the input to the above system is sequence e की power j pi n by four, then output बताना हमें। ये हमें इनपुट दे रखा एक्स ऑफ एन, ये दे रखा एच ऑफ एन। देखो मैं अगर मैं H N, H of N को लिखता हूँ, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, जीरो पे वैल्यू कितनी है उसकी, जीरो। नेक्स्ट माइनस वन पे वैल्यू टू रूट टू और वन पे value two minus two root two, ठीक है। नेक्स्ट माइनस टू पे वैल्यू है फोर रूट टू और, अ, टू पे वैल्यू कितनी है, फोर रूट टू, ठीक है। तो एच ऑफ एन को ऐसे लिख लिए, एक्स ऑफ एन हमें गिवन है कितना, ई की power j pi n by four. कैसे निकालते हैं output, y of n is equal to H of n convolution x of n is equal to क्या होता है, k equals to minus infinity to plus infinity x of n minus k H of n, ठीक है। तो वाई ऑफ एन कितना आ जाएगा, के की लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगी, माइनस टू से लेकर टू तक। तो के की लिमिट आ गई कहाँ से कहाँ तक, के की लिमिट आ गई माइनस टू से लेकर टू तक, x of n minus k H of n. बस इसको पहले ओपन करो, तो पहले मैं के इक्वल्स टू जीरो पुट करता हूँ, यहाँ पे देखो, चलो पहले minus two, minus two minus one then zero then one then two, तो पुट करो ए, ए, कितना k equals to minus two put करो, तो ये हो जाएगा x n plus two H of कितना minus two, minus one put किया तो x n plus one H of minus one, zero put करो कितना आएगा एक्स ऑफ, यहाँ पे k equals to zero x of n H of zero, sorry ये एक्स ऑफ के है, ठीक है, H n minus k H n, क्या है ये एच ऑफ के, यहाँ पे देखो ठीक लगाते आ रहे थे, एच ऑफ के है ये, नेक्स्ट प्लस, अब एन इक्वल्स टू वन रखूंगा मैं, एक्स ऑफ कितना हो जाएगा ये n minus one h of कितना वन। नेक्स्ट टू रखूंगा, टू तक ही मुझे रखना, और ये कितना हो जाएगा एच ऑफ टू। बस वैल्यू इसमें लगा दो। X of n plus two, n की जगह क्या कर देना, एन प्लस टू पुट कर देना, तो हमारे पास ई की पावर जे पाई, एन की जगह क्या पुट कर देना, n plus two upon four. H of minus two, h of minus two की वैल्यू कितनी है, एच ऑफ माइनस टू है four root two. X of n की जगह एन प्लस वन पुट करो, j pi n plus one upon four. H of minus one की वैल्यू कितनी है, minus two root two, minus two root two. Next, next क्या, एक्स ऑफ एन ई की power j pi n by four into h of zero की वैल्यू कितनी है, zero plus next x n minus one put कर दो एन की जगह, j pi n minus one upon four, इसकी वैल्यू कितनी है, <clears throat> minus two root two. Next e की power j pi n minus two upon four, वो कितना हो जा-, हो जाएगा, h of two four root two. ठीक है, तो वाई ऑफ एन कितना आ गया मेरा, देखो मैं इसको दो पार्ट्स में करके लिखता हूँ। फोर रूट टू ई की पावर जे अंदर मल्टीप्लाई कर दो पाई एन बाय फोर, ठीक है, जे पाई, अ, अ, की अंदर मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ मैं, ई की power j pi j pi two upon four, ठीक है, इस वाले को ऐसे लिखो टू रूट टू ई की power j pi n upon four into e की power j pi upon four, इस ये तो जीरो हो गया, टू रूट टू ई की power j pi n by four into e की power minus j pi upon four. ठीक है, नेक्स्ट इसके लिए लिखो ई की power j pi n upon four e की पावर यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, ठीक है, minus j pi two upon four और यहाँ पे कितना फोर रूट टू। बस यहाँ पे देखो ई की power j, j pi n by four सब जगह कॉमन है तो सब जगह से ले लो, ई की power j pi n by four सब जगह ऐसा कॉमन है, यहाँ पे कितना आना चाहिए फोर रूट टू इंटू ये इससे टू टाइम्स कट जाएगा, ई की पावर ये कितना बचेगा, ये, ये इससे टू टाइम्स कट गया, ई की power j pi by two कितना होता है, ई की power j pi by two होता है जे, ठीक है, माइनस टू रूट टू, ये कॉमन चला गया, ई की power j pi by four कितना होता है one upon root two plus j upon root two. Next ये कॉमन है, चला गया टू रूट टू ई की power minus minus j j pi pi four कितना हो जाएगा? One upon root two minus j upon root two. Next इसको लिखो फोर रूट टू को, फोर रूट टू ये इससे टू टाइम्स कैंसिल, ई की power minus j pi by two कितना होगा? माइनस जे, ठीक है। तो वाई ऑफ एन कितना आ गया? ई की power j pi n upon four, इन सब का मल्टीप्लाई करो, ये आ गया four root two j, two root two के अंदर इसमें मल्टीप्लाई कर दो, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा minus two minus two j. ऐसे यहाँ पे मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा? माइनस टू, ठीक है, प्लस टू जे, ये कितना आ गया? Minus four root two j. इससे ये कैंसिल, टू जे से टू जे कैंसिल, और कितना बचा? टू और टू माइनस फोर। तो वाई ऑफ एन कितना आ जाएगा? टू और टू माइनस फोर ई की power j pi n by four, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कंपटीशन में। नेक्स्ट करते हैं, वहाँ पे करते हैं तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट होता है, इतने ज़्यादा फॉर्मूले और फॉर्मूले नहीं लिखते, जब ज़्यादा प्रैक्टिस आती है तो बस यूँ ही लिख देते हैं। देख लीजिए कोई स्टेप छूट गया हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो a discrete time linear shift invariant system है, क्वेश्चन काफी बड़ा है पढ़ने में। Has an impulse response H n with H zero equals to one, H one equals to minus one, H of two. देखिए जीरो पे, वन पे और टू पे उसकी वैल्यू एग्जिट करती है और सब जगह कहाँ पे है? जीरो है। The system is given to input, input दे रखा है, उसके इनपुट की दो वैल्यू पॉइंट पे वैल्यू एग्जिट करती है, जीरो और टू पे, ठीक है। उसके अलावा सारे पॉइंट पे जीरो है। The number of non zero samples in the output, तो हमें वाई एन बताना, उसमें नॉन जीरो वाले होंगे वो कितने ये बताना, एंड वाई, वाई टू की वैल्यू बताना। देखो कैसे लिखते हैं, पहले मैं क्या करता हूँ एच ऑफ एन की वैल्यू लिखता हूँ मैं। देखो कैसे लिखूंगा मैं एच ऑफ, देखो क्वेश्चन कितना बड़ा था और सोल्यूशन कितना छोटा होगा। एच ऑफ जीरो की वैल्यू दे रखी है मुझे वन, जहाँ जीरो होता है वहाँ पे मैंने एरो लगा दी, ठीक है। और एच ऑफ वन की वैल्यू है माइनस वन और एच ऑफ टू की वैल्यू है टू, ठीक है। ये एच ऑफ एन दे रखा है हमें, एक्स ऑफ एन क्या दे रखा है मुझे, देखो इधर जीरो पे वैल्यू है वन, तो जीरो पे वैल्यू है उसकी वन है। नेक्स्ट टू पे दे रखी है तो हमें वन पे वैल्यू नहीं है, वन पे वैल्यू नहीं है तो उसको मैं जीरो मानूंगा। टू पे वैल्यू कितनी है वन, ये हो गया वो। बस हमें क्या करना है आउटपुट बता, बताना। तो आउटपुट क्या होगा, वाई ऑफ एन जो होगा किसके इक्वल होगा, H of n convolution X of n, ठीक है। तो मैंने बताया था कि सबसे छोटा कौन सा पड़ेगा, टेबुलेशन मेथड कर लो या मल्टीप्लिकेशन कर लो।
तो मैं टेबुलेशन से करता हूँ, one minus one two one zero one, बस मल्टीप्लाई करनी है, one minus one two, zeros करूँगा सब जीरो, इस वाले वन से one minus one two, one का पेयर बना, टू का, देन थ्री का, देन टू। तो वाई ऑफ एन क्या आ गया मेरा, वन आया, zero plus zero minus one ये हो गया माइनस वन, ये हो गया थ्री, ये हो गया माइनस वन और ये आ गया टू, ये आ गया वाई ऑफ एन। ठीक है, हमसे पूछा गया इसमें वाई ऑफ टू की वैल्यू और number of non zero samples. तो number of non zero samples कितने आ गए, number of non zero samples कितने आ गए, नॉन जीरो यानी उसमें कितने बिना जीरो वाले सैंपल हैं, एक दो तीन चार पाँच। और हमसे पूछी गई थी वाई ऑफ टू की वैल्यू, वाई ऑफ टू की अभी हमने जीरो की वैल्यू इंडिकेट नहीं किया, कौन सा होगा। यहाँ पे देखो एरो से पहले कितने एलिमेंट जीरो, एरो से पहले कितने एलिमेंट जीरो, तो टोटल एलिमेंट एरो से पहले कितने हो गए जीरो, तो आउटपुट में भी एरो से पहले कितने एलिमेंट होंगे जीरो। ठीक है, तो ये तो हो गई वाई ऑफ जीरो की position, Y of zero, Y of one, Y of two, Y of two की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। तो इस टाइप से क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कंपटीशन में। इस वीडियो में इतना ही, ओके थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।